इन्वेस्टर्स, मैं आपका investor awareness coach Roopesh Jaitly. आज हम बात करेंगे FACTSHEET पे। FACTSHEET क्या होती है और इसमें क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना होता है और FACTSHEET को किस तरह समझें, उसमें क्या लिखा है और आपके फंड के लिए क्या चीज़ उसमें है। तो FACTSHEET को समझना सबसे पहले ज़रूरी है। किसी भी फंड को चुनने से पहले आप उसकी बार FACTSHEET ज़रूर पढ़ लें, ऐसा Disclaimer में भी बार-बार आता है और बिना पढ़े आप आगे बढ़ जाते हैं, आपको मालूम ही नहीं होता उस FACTSHEET में है क्या। तो सबसे पहले उस FACTSHEET में एक एक चीज़ को समझते हुए पहला नंबर आता है फंड मैनेजर का। फंड मैनेजर वो व्यक्ति होता है या वो टीम का मेंबर होता है जो उस फंड में स्टॉक सिलेक्शन या उस फंड के लिए पैसे को लगाने का काम करता है। कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है, किस समय उस पैसे को लगाना है, किस समय उस पैसे को निकालना है, ये फंड मैनेजर निर्धारित करता है। तो सबसे पहले आपको उस फंड मैनेजर के बारे में जानकारी होनी चाहिए, उसका खुद का एक्सपीरियंस क्या है, कितने साल का एक्सपीरियंस है, कहाँ कहाँ काम कर चुका है और उसने अपने फंड की परफॉर्मेंस किस तरह दी हुई है। बाद आता है सब्सक्रिप्शन अमाउंट। इसमें सब्सक्रिप्शन अमाउंट मीन्स कितना पैसा आप लगा सकते हैं मिनिमम और मैक्सिमम साइड में। लमसम और SIP की कैटेगरी में भी मिनिमम और मैक्सिमम अमाउंट आपको मालूम होना चाहिए कि मिनिमम अमाउंट SIP में कितना लग सकता है इस फंड में और मैक्सिमम अमाउंट क्या लग सकता है। पर पैन होता है, इसलिए उसका ध्यान रखें। इसके बाद आता है उसका एंट्री लोड और एग्जिट लोड। इक्विटी में ध्यान रखें कि एंट्री लोड, अ, निल होता है ज़्यादातर में, एग्जिट लोड ज़रूर होता है जो 12 महीने से कम पे 1% लगता है। तो एंट्री लोड और एग्जिट लोड का ज़रूर ध्यान रखें। इसके बाद आती है NAV। NAV क्या होती है? Net asset value. Net asset value उस फंड के यूनिट्स का रेट जो आपको खरीदने और बेचने में मिलता है। अगर आप खरीद रहे हैं तो वो रेट आपको परचेज प्राइस के तौर पे NAV में मिलता है और जब बेच रहे हैं तो आपको सेल प्राइस के उसमें मिलता है। इसके बाद आता है बेंचमार्क। जिस फंड को आप चुन रहे हैं उसका बेंचमार्क क्या है, मींस इंडस्ट्री में और बेंचमार्क क्या-क्या लिए हुए हैं, किस इंडेक्स को बेंचमार्क के तौर पे वो लेता है और उसके हिसाब से उसकी परफॉर्मेंस क्या होगी। तो ये आपको ट्रैक करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आपको बेंचमार्क भी मालूम होना चाहिए कि बेंचमार्क होता क्या है। इसके बाद आता है AUM। AUM होता है एसेट्स अंडर मैनेजमेंट, मींस उस फंड के पास कितने टोटल अमाउंट के एसेट्स हैं या उनकी आज की वैल्यू क्या है। तो एसेट्स अंडर मैनेजमेंट कितने हैं, आपको ये ध्यान रखना है कि बहुत बड़ा साइज ना हो उस फंड का, AUM बहुत बड़ा ना हो और बहुत छोटा भी ना हो कि फंड मैनेजर को उसमें डिसीजन लेने में दिक्कत आए। और चीज़ लिखी होती है उसमें nature of scheme. Nature of scheme आपको ज़रूर ध्यान रखनी है कि उस स्कीम में किस तरह के ऑब्जेक्टिव्स, उसका नेचर क्या है, किस तरह से खरीद बेच करेगा, उसके पास चर्निंग के लिए कितना है, किस तरह से वो बैलेंसिंग करेगा अगर बैलेंसिंग करने जा रहा है, और वो किन किन फंड्स में या किन किन स्टॉक्स में या किस तरह के स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकता है, इसका भी ध्यान रखें। इसके बाद अगर आप इक्विटी के अलावा डेट में, अ, फंड में पैसा लगा रहे हैं तो वहाँ पे आपको रेटिंग एजेंसीज़ का भी ध्यान रखना होगा कि रेटिंग एजेंसीज़ ने उस पोर्टफोलियो में जो उन्होंने अपनी स्टॉक्स का या फंड्स का या बॉन्ड्स का सिलेक्शन कर रखा है तो उनकी रेटिंग क्या है, किस तरह की रेटिंग है, नेगेटिव रेटिंग है, पॉजिटिव है। जितनी हाई रेटिंग होगी उतना रिटर्न कम होगा लेकिन सेफ्टी ज़्यादा होगी। जितनी रेटिंग कम होगी या नेगेटिव होगी उतना रिटर्न बढ़ के आएगा लेकिन रिस्क भी ज़्यादा होगा। इसको बहुत ध्यान में रखिएगा। Y T M, Y T M होता है यील्ड टू मैच्योरिटी। इसमें बॉन्ड से एंटिसिपेटेड रिटर्न को एडजस्ट करने के बाद जो रिटर्न आता है that is called yield to maturity. इसका भी ध्यान आपको अपने डेट कैटेगरी के इन्वेस्टमेंट पे या डेट कैटेगरी के Mutual Fund पे रखना होता है। आज के लिए इतना ही। आगे अपनी और वीडियोस में आपको इसी तरह की जानकारी देते रहेंगे। धन्यवाद।